नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Redmi के फ़ोन में app lock kaise kareं। यहाँ पे आप किसी भी एप्लीकेशन को लॉक कैसे कर सकते हैं, मैं आपको प्ले स्टोर पे लॉक लगा के दिखाने वाला हूँ। तो एप्लीकेशन लॉक कैसे करें Redmi के फ़ोन में, आइए जानते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि आपके फ़ोन में एक पासवर्ड लगा होना चाहिए, यानी पैटर्न लॉक लगा होना चाहिए, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को खोलना है। अपने फ़ोन में सेटिंग्स खोलिए, देखिए कहाँ पर है। नीचे आना है आपको, एक एक करके आपको मिलेगा ऐप्स। तो यहाँ पे ढूंढिए, ऐप्स वाला ऑप्शन मिल जाएगा, ये देख सकते हैं। आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पे टच करना है और आप ऐसे पेज पे पहुँचोगे। आपको मिलेगा यहाँ पे ऐप लॉक। अगर आपको नहीं मिलता है तो आप सेटिंग में डायरेक्ट सर्च कर सकते हो। तो ऐप लॉक को ढूंढिए, आपको ये पेज मिलेगा। टर्न ऑन पे टच करिए, एक लॉक क्रिएट करें। ध्यान रखिएगा जो आपकी स्क्रीन पे लगा हुआ है उससे अलग रखिएगा। मैं ये वाला करूँगा क्योंकि मैं हर बार यही वाला करता हूँ। दोबारा कर देना है आपको वही चीज़। नेक्स्ट ऑप्शन पे टच करना है, ये वाला पेज आएगा, आपको not now पे कर देना है और आपको मिलेगा यहाँ पे not now. तो थोड़ा सा वेट करके not now पे फिर से टच कर देना है। अब आपको उस एप्लीकेशन को सिलेक्ट करना है बस जिसको आप लॉक करना चाहते हो, बाकी को आपको हटा देना है। तो यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन ये ऑटोमेटिक लॉक कर देता है। यूज़ ऐप लॉक पे टच करें। अगर आप फिंगरप्रिंट लगाना चाहते हैं या पैटर्न लॉक लगाना चाहते हैं तो उसे लगा दीजिए, आपसे पूछेगा भी शायद। तो आपको वो एप्लीकेशन सिलेक्ट कर लेना है जिसको आप लॉक करना चाहते हो। तो मैं प्ले स्टोर को ढूंढता हूँ, तो ये रहा गूगल प्ले स्टोर, इस पर टच करते हैं, ये हो गया है। सेटिंग में जाइए ऊपर की तरफ, आपको मिलेगा ऐप लॉक, ये चालू होना चाहिए। लॉक सेटिंग पे टच करें और आपको इसे बीच वाले पे करना है। ध्यान रखिएगा बीच वाले पे करिएगा, ऊपर वाला रहेगा तो आपका जो लॉक है वो सही से काम नहीं करेगा। तो आपको इस पे टच करना है। यहाँ पे अगर आप चाहते हो नोटिफिकेशन हाइड हो जाए, बाकी मत छेड़िए, कोई काम का नहीं है। अब यहाँ पे सेटिंग देख लीजिए, ऐसा ही होना चाहिए। अब आपका जो लॉक है वो लग चुका है। तो प्ले स्टोर को ओपन करते हैं, आप देख सकते हैं हमारा फिंगरप्रिंट भी लगा है, इसलिए फिंगरप्रिंट भी काम करेगा। तो यहाँ पे हम दोबारा ओपन करते हैं तो दोबारा ये मांगेगा लॉक। ओपन करा मैं तो हमने यार डाला था यहाँ पे, अब बंद कर देंगे हम इसको तो दोबारा लॉक मांगेगा। शायद आप समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट करें।